ने एक बहुत बड़ी बात कह दी और ये बात वो 2015 में भी कह चुके हैं, ऐसा नहीं है कि पहली बार कह रहे हैं, लेकिन जब से ये केस शुरू हुआ है gyanvapi का, लीगल प्रकरण शुरू हुआ है, कानूनी प्रकरण, तब से लेकर आज तक सबसे पहली बार शायद मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इस पर चुप्पी तोड़ी है। yogi adityanath जी ने मस्जिद के साथ gyanvapi का नाम जोड़ने पर ही सवाल खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा और उनका साफ कहना है कि gyanvapi के अंदर देवी देवताओं की मूर्तियां हैं, हिंदू धर्म के निशान मौजूद हैं, ऐसे में अगर कोई gyanvapi को मस्जिद कहेगा तो विवाद होगा। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने gyanvapi पर सवाल उठाया और कहा, त्रिशूल मस्जिद में क्या कर रहा है, ऐसे में मस्जिद का दावा करना गलत है। yogi adityanath ने यहां तक कह दिया कि मुस्लिम समाज की तरफ से अब ऐसा प्रस्ताव आना चाहिए कि एक ऐतिहासिक गलती जो हुई है उस गलती के लिए हम चाहते हैं कि समाधान हो। कहीं ना कहीं मुस्लिम समाज से yogi adityanath की पुरजोर अपील कि जो गलती ऐतिहासिक हुई है उसको ठीक करें, समाज में वैमनस्य की जो जड़ें हैं उसको उखाड़ कर फेंक दें, जो हिंदू है उसे हिंदुओं को वापस दे दें, जो gyanvapi है और जहां पर आदि विश्वेश्वर है, शिवलिंग है, उसे वापस दे दें हिंदुओं को, और ये समाधान मुस्लिम समाज की तरफ से ही आना चाहिए, ये कहना yogi adityanath का।
अगर हम उसको मस्जिद कहेंगे तो फिर विवाद होगा। मुझे लगता है कि भगवान ने जिसको दृष्टि दी है वो देखे ना, त्रिशूल मस्जिद के अंदर क्या कर रहा है, हमने तो नहीं रखे ना। ज्योतिर्लिंग है, देव प्रतिमाएं हैं, पूरी दीवारें चिल्ला चिल्ला के क्या कह रही हैं। और मुझे लगता है कि ये प्रस्ताव मुस्लिम समाज की तरफ से आना चाहिए कि साहब ऐतिहासिक गलती हुई है और उस गलती के लिए हम चाहते हैं समाधान हो।
अब वहीं विश्व हिंदू परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार ने भी मुख्यमंत्री yogi adityanath के बयान का समर्थन किया है। आलोक कुमार ने कहा कि जहां दीवारों पर हिंदू धर्म के प्रतीक चिन्ह बने हुए हैं, देवी देवताओं की प्रतिमाएं मौजूद हैं, उसे मस्जिद कैसे कहा जा सकता है।
yogi adityanath जी ने जो बयान दिया है और जो gyanvapi के कॉम्प्लेक्स में अंदर है, ये दोनों बातें साबित करती हैं कि वो मंदिर है। इसीलिए जिन्होंने मुकदमा किया उन्होंने कहा कि सर्वे करा लीजिए। सर्वे में कुछ बातें सामने आई, शिवलिंग भी सामने आया। तो जहाँ पे नंदी होंगे, जहाँ शिवलिंग होगा, जहाँ त्रिशूल होगा, जहाँ श्रृंगार गौरी होंगी, जहाँ मंदिर का शिखर होगा, जहाँ दीवारों पर तीर कमान के और बाकी सारे प्रतीक चिन्ह होंगे, उस स्थान की प्रकृति तो हिंदू मंदिर की होगी।
अब वहीं समाजवादी पार्टी के सांसद एसटी हसन ने भी gyanvapi को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। एसटी हसन ने हिंदू प्रतीक चिन्हों पर कुछ नहीं बोला, लेकिन इतना जरूर कहा कि 350 साल से जहां 5 वक्त की नमाज हो रही है उसे अगर मस्जिद नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे।
जहां 350 साल से नमाज हो रही हो, रेगुलर नमाज हो रही हो, पांचों वक्त की जमात से नमाज हो रही हो, तो मस्जिद नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? उस वक्त क्या हुआ था 350 साल पहले? उस वक्त ना कोई कानून था, ना संविधान था, बादशाहत थी, राजा महाराजा थे, और राजा महाराजाओं की जबान संविधान होता था, सारी जमीन उन्हीं की मानी जाती थी।
पर एसटी हसन साहब से यह भी पूछना लाजमी है कि अगर इस्लाम के ही अगर उसूलों पर चलकर देखें तो जहां पर ये नमाज वो कह रहे हैं 350 साल से अदा हो रही है, क्या वो नमाज सही में अदा होगी? क्या वो नमाज जायज है? ये इस्लामिक स्क्रिप्चर्स क्या कहते हैं? राम जन्मभूमि के वर्डिक्ट में कोर्ट ने उसको संज्ञान में लेकर क्या कहा है, ये भी एसटी हसन साहब को जानने की आवश्यकता है। इधर हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने yogi adityanath के बयान का समर्थन किया और उन्होंने gyanvapi में देवी देवताओं की मूर्ति होने की बात कही।
उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री yogi adityanath जी महाराज को कोट कोट साधुवाद है, धन्यवाद है। उन्होंने gyanvapi के विषय में कहा कि मस्जिद कहना गलत होगा क्योंकि वह gyanvapi मंदिर है। चीख चीख कर दीवालें चिल्ला रही है, त्रिशूल का मिलना, पुष्प कमल का मिलना, अंदर मस्जिद न कह के मंदिर कहिए। उसके अंदर जब जाएंगे, परिसर का निरीक्षण करेंगे तो देवी देवताओं के प्रतिमा, देवलिपि में लिखी हुई दीवालों में स्तुतियां, उसके साथ साथ जब आप देखेंगे कि नंदी का मुख, शिवलिंग का मिलना, हम लोग शुरू से कह रहे थे कि मुसलमानों को आगे आकर और इसको हिंदुओं को सौंप देना चाहिए। दूसरी बात, तत्काल वहां पर नमाज बंद होना चाहिए।
प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय श्री yogi adityanath जी ने जो कहा है कि gyanvapi में जो त्रिशूल मिला है उसको किसी ने रखा नहीं, पहले से विद्यमान रहा, और त्रिशूल वो भोलेनाथ के मंदिर में ही होता है। वैसे भी इस्लाम में बुत परस्ती हराम है, मूर्ति पूजा को हराम मानते हैं, तो अगर वो मस्जिद होता तो उसमें इस तरह से त्रिशूल इत्यादि न मिलता। अब त्रिशूल मिलने के बाद अगर कोई उसको मस्जिद कहेगा तो स्वाभाविक है विवाद होगा। मैं अयोध्या से तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य माननीय मुख्यमंत्री योगी श्री आदित्यनाथ जी के बयान का समर्थन करता हूं।
अब वहीं हिंदू पक्ष के वकील विष्णु जैन का कहना है कि मुस्लिम समुदाय ऐतिहासिक गलती को माने और gyanvapi को हिंदू पक्ष को दे दे।
ऐतिहासिक जो भूल है वो उसको मान लिया जाए। समझौता होता है जब हम कुछ देना चाहें और वो कुछ दें। हम यहाँ पे एक इंच भी नहीं देना चाहते हैं। मैं बहुत क्लियर शब्दों में आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, जो पूरा खसरा नंबर 9130 है वो हमारे हिंदू मंदिर का परिसर है। तो समझौता आज होगा तो किस आधार पे होगा? तो मैं आप इसको फिर से रिस्पेक्टफुली कहना चाहता हूँ, समझौते की बात नहीं कही है। उन्होंने कहा है कि जो ऐतिहासिक गलती उनसे हुई है उसको वो मान लें, और ये बात मैं भी कह रहा हूँ कि ऐतिहासिक गलती हुई है अंजुमन इंतजामिया से। जो हमारा हिंदू मंदिर का परिसर था, हमारे आराध्य देव का जो परिसर था, उसको एक मस्जिद के रूप में, घृणित मस्जिद के रूप में इस्तेमाल करने का घृणित काम अंजुमन इंतजामिया ने किया है। जितनी जल्दी वो उसको मान ले उतना अच्छा है, और अगर नहीं मानेंगे तो हमारी जो लड़ाई है वो कोर्ट के माध्यम से चल रही है और वो चलती रहेगी।
अब वहीं विनोद बंसल जी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं विश्व हिंदू परिषद से। विनोद बंसल जी, क्या आप भी चौंक गए कि ये yogi adityanath जी बतौर मुख्यमंत्री 2-2.5 साल से उन्होंने इस पर कुछ नहीं कहा, लेकिन उन्होंने अपनी चुप्पी तोड़ दी और कहीं ना कहीं अपील कर रहे हैं मुस्लिम समाज से कि ऐतिहासिक गलती को मान ले और हिंदुओं के मंदिर को हिंदुओं को वापस दे दे।
आज उनको सब किया जाए। मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करूंगा, भगवान भोलेनाथ
सद्बुद्धि दे और वास्तव में सच्चाई की तरफ लौटने के लिए उनको प्रेरित करे। मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए कि देश की सच्चाई है और ऐतिहासिक जो भूलें हैं उनको सुधारने का समय है। अन्यथा तो पता है इनको भी है कि आखिरकार इनकी हार होनी है, क्योंकि सच्चाई एक न एक दिन बाहर आनी आनी है। और आप देखिए कि यही सच्चाई को रोकने के लिए बार बार सर्वे का विरोध हो रहा है, कभी हाई कोर्ट का तो कभी माननीय सुप्रीम कोर्ट का। जो समय बर्बाद करने में ये लोग लगे हुए हैं, समय कितने बर्बाद कर लें या टाइम कितने गेन कर लें, लेकिन आनंद जी एक बात माननी पड़ेगी आपको कि सच्चाई बाहर आके रहेगी। अब देश सत्य के अन्वेषण की ओर चल पड़ा है। अब आप कितने दिन लौटाओगे आखिरकार? और इन सब मामलों को लेकर के आखिरकार मुस्लिम समुदाय के यूथ को कब तक भड़काओगे, बरगलाओगे और उनको भटकाओगे? ये चीज अब उनके हित में भी नहीं है, ना समाज के हित में है, ना देश हित में है। मुझे लगता है कि देखिए जो सच्चाई है उसको सामने आना ही चाहिए। अगर ये नहीं लाएंगे, अगर ये नहीं सुधारेंगे अपने आप को, तो मुझे लगता है इनकी मानसिकता को सुधारने का समय आ गया है। अब वो ज्यादा दिन नहीं चलने वाला। आप कितने दिन खींचोगे? आप सच्चाई को आखिरकार इतने सालों तक आपने 353 सालों तक दबा के रखा, अब और ज्यादा दिन नहीं चलने वाला।
पर
अब मुझे नहीं लगता कि कोई 100 दिन भी रहने वाला। जी बताइए।
जी, अब सैयद जावेद जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सैयद जावेद जी नमस्ते। yogi adityanath जी का कहना कि मुस्लिम समुदाय को समाधान, ऐतिहासिक गलती का समाधान उन्हीं को सामने लेकर आने की आवश्यकता है, क्योंकि मंदिर की दीवारें और वो gyanvapi का पूरा परिसर चीख चीख के कह रहा है कि यहाँ मंदिर हुआ करता था, ये मस्जिद नहीं है। ये yogi adityanath का कहना।
देखिए, देखिए, मुझे लगता है yogi adityanath जी जो हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और संपूर्ण उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और हर एक समुदाय के मुख्यमंत्री हैं। देखिए, मामला सबजुडिस्ट है और मुझे नहीं लगता कि संवैधानिक एक पोस्ट पर बैठ करके आप इस तरीके की बयानबाजी करते हैं। बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण लगता है मुझे कि एक चुना हुआ मुख्यमंत्री, पूरे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री और इस तरीके की भाषा बोलता है, और वो पहले भी बोल चुके हैं। देखिए, समस्या क्या है कि अगर आप आस्था की बुनियाद पे देश चलाना चाहते हैं तो इस देश के अंदर तमाम लोगों की आस्थाएं अलग-अलग चीजों के ऊपर हैं, और यही बुनियाद पे रखेंगे तो कल को बुद्धिस्ट खड़े हो जाएंगे, कल को जैन धर्म के लोग खड़े हो जाएंगे, कल को जो है ईसाई धर्म के लोग खड़े हो जाएंगे, तमाम धर्मों के लोग हैं।
हाँ, कौन नहीं, अगर देखिए, अगर आप बिहार में नहीं सैयद जी आप एक बात बताइए, आप मुझे कोई गिना के बता सकते हैं, 3 इंस्टेंसेस बता सकते हैं जहां किसी ईसा घर यानी कि ईसाई घर को तोड़ करके वहां मंदिर बनाया गया हो, या किसी जैन मंदिर को तोड़ करके वहां मंदिर बनाया गया हो, हिंदू मंदिर बनाया गया हो, या एक बुद्धिस्ट विहार को तोड़ के वहां हिंदू मंदिर बनाया गया हो।
ये कब तक चलता है? 99, सुनिए सुनिए सुनिए, अरे आप पूरी बात
हिंदू पक्ष तो कह रहा है कि अगर आप सामने अगर कोई भी ऐसा एक लेकर आए और वो उसकी पुष्टि हो जाती है तो हिंदुओं को कोई तकलीफ नहीं होगी कि बुद्धिस्ट को उनका विहार वापस दे।
नहीं, देखिए,
इनफैक्ट 40,000 विहार बिहार में तो ऐसे पड़े हैं जिनको कि मेंटेन भी नहीं किया गया। कंसिस्टेंट सेक्युलर सरकारों ने उसको वहां पर डीके होने दिया है, उसको वहीं का वही ऐसा का वैसा छोड़ रखा है।
मैं एग्जाम
यह सत्यता है।
नहीं, देखिए, बहुत देखिए, सत्यता आपको फिर इतिहास पढ़ने की जरूरत है। मुझे लगता है कि जो आरएसएस का किताबचा निकलता उसको मत पढ़िए, इतिहास पढ़िए।
बताइए। हाँ
इतिहास के अंदर पुष्यमित्रा शुंग का इतिहास पढ़ा है आपने?
हाँ हाँ बोलिए।
पुष्यमित्रा शुंग का इतिहास पढ़ा है आपने?
हाँ हाँ पढ़ा है, बोलिए, आप आगे बोलिए ना।
कितने बौद्ध मंदिर हैं, और कल ही स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक स्टेटमेंट दिया है और उसका समर्थन जो है बड़े बड़े बुद्धिस्ट ने भी करा है।
हाँ हाँ जी, क्या करेंगे?
क्या करेंगे उसके लिए? मैं कह रहा हूँ 1991,
क्या जो करेंगे, अगर बुद्धिस्ट सामने आके कहते हैं कि ये हमारा विहार था जिसको कि तोड़ दिया गया, इसको वापस बना दीजिए, समाज में निकल के बन जाएगा, वहां आपको तकलीफ तो नहीं होनी चाहिए।
अरे उनने समर्थन, अरे उन नहीं, सुनिए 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 सुनिए, आप सुनिए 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 सुनिए, अच्छा
तो फिर एक मैं आपसे सैयद जावेद आप एक बात पूछता हूं ना, आपने आस्था के विषय की बात की ना, आप एक बात बताइए कि इस्लामिक स्क्रिप्चर जो जजमेंट राम जन्मभूमि का लिखा गया है उसमें स्क्रिप्चर्स को कोट किया गया है, स्क्रिप्चर्स क्या इस बात की इजाजत देता है कि जहां कि नहीं क्या वो इस बात की इजाजत देता है कि जहां पर कोई पहले ही से ही किसी के आस्था का कोई वहां पर कक्ष हो या मंदिर हो या कुछ भी बना हो, वहां पर क्या मस्जिद बन सकती है और क्या वहां नमाज अदा हो तो क्या वो जायज है?
जी जी, नहीं उसमें तो ये भी कहा गया, सुन लीजिए, अच्छा ये बताइए, 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को जो है संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा माना था।
वहां भी आते हैं। नहीं, places of worship act पे मैं अभी आता हूं।
नहीं नहीं, एक सेकंड रुक जाइए, अरे रुक जाइए, रुक जाइए, शांति से सुनिए, सुनिए पूरी बात सुनिए।
पहले मैं आपसे यह पूछ रहा हूं, पूछ रहा हूं, मैं देख जो प्रश्न मैं पूछ रहा, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पर बाद में आएंगे, पहले मैं आपसे यह पूछ रहा हूं, कहां चले गए,
<laughs> सच्चाई नहीं है जी आगे
कहां आ गए, आ गए, आ गए, आ गए, नहीं नहीं लिंक टूट गया, नहीं नहीं वो कहीं नहीं जा रहे, लिंक टूट गया था उनसे।
और हेलो
हाँ सैयद जी आपकी आवाज आ रही है।
हेलो, जी जी, मैं ये कह रहा हूँ सर, सुनिए नहीं
मैं प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पर बाद में आता है, पहले मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि जो जगह बतौर शरिया लीगली अक्वायर, साफ तरीके से एक्वायर नहीं की गई है और वहां से ग्राउंड अप एक एक मंदिर, एक एक ईंट उसकी शरिया के हिसाब से बनकर वहां पर मस्जिद नहीं बनी है, वहां क्या नमाज अदा हो सकती है?
सर, हमारे देश को आजादी के बाद एक संविधान मिला, उससे पहले लोकतंत्र नहीं था सर। उससे पहले अंग्रेज थे और अंग्रेजों से पहले भारत के
तो या तो आप संविधान के
यही तो सुधार
अंदर तमाम अलग अलग जगह पे
नहीं
कह रहे हैं। अब तो
नहीं उनको
राजतंत्र चलता था सर।
आपका मानना तो
सुन
बोलने दीजिए, उनको
संविधान को
लीजिए, लोकतंत्र में और राजतंत्र में जमीन आसमान का फर्क है।
बोलने दीजिए, उनको बोलने दीजिए।
आज हम लोकतंत्र के अंदर जी रहे हैं सर। आप अगर 300 साल पुराने किसी इतिहास को लेकर के आ रहे हैं और हमारा देश आजाद हुआ है 47 के अंदर, तो हमारा देश जब से संविधान बना तब से चलेगा या आप मुगल कालीन में चले जाएंगे?
नहीं समझ गया। तो फिर 75 साल से अगर 300 साल पहले, 353 साल पहले कुछ गलत हुआ तो 75 साल में उस गलती को ठीक क्यों नहीं किया गया?
आप इतिहास में जीते हैं सर।
मैं ये पूछ रहा हूं। मैंने आपसे जो पूछा उसका तो आप जवाब ही नहीं दे रहे सैयद जावेद, कि जो जगह बतौर शरीयत साफ टाइटल के साथ नहीं ली गई है, उस जगह पर एक एक ईंट शरीयत के तौर पर नहीं लगाई गई है, क्या वहां नमाज अदा हो सकती है?
नहीं नहीं सर, सुन लीजिए, मैं आपके हर सवाल का जवाब दे रहा हूं। अगर आपको समझ में नहीं आएगा सर, आपको समझ में नहीं आ सकता मेरा जवाब, मैं जानता हूं। अरे आप शरीयत के जानकार हैं सर, आप शरीयत के एक्सपर्टीज हैं, जानकार हैं आप।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं तो पूछ रहा हूं आपसे,
सर जो मैं आपको आंसर दे रहा हूं आपकी समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है?
मैं जो सवाल पूछ रहा हूं आपकी समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
पहले तो हमारा अखंड भारत भी नहीं था।
मैं जो प्रश्न
ये उल्टी पट्टी
नहीं, मुझे
पूछ रहा हूं वो आपके समझ में आ
पढ़ रहे
तो समझ में आ रहा है, आप समझने देखिए सर, तर्क के साथ तर्क हो सकता है, कुतर्क के साथ तर्क नहीं हो सकता।
रहा है कि नहीं? तो आप जवाब दीजिए। तो प्रश्न के साथ उत्तर हो सकता है, प्रश्न के साथ प्रश्न नहीं हो सकता।
आप कुतर्क करते हैं, तर्क नहीं सुनते हैं।
मैं प्रश्न पूछ रहा हूं, आप उत्तर दीजिए।
नहीं, प्रश्न के आपकी मर्जी का आंसर आप जो चाहते हैं मेरे मुंह से, मैं वो नहीं दे सकता।
मेरी मर्जी का आंसर नहीं, मेरे प्रश्न का आंसर चाहिए, मेरे प्रश्न का आंसर चाहिए।
आपको मुझे सुनना पड़ेगा। आप अगर सुनना नहीं चाहते तो आपकी समस्या है
मेरे प्रश्न के आंसर देने में आपको तकलीफ क्यों हो रही है? मेरा प्रश्न तो आपसे, आपके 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 आपकी आस्था से जुड़ा है, आप मुझे बताएं, अवगत कराएं।
सर। आंसर देने में कोई तकलीफ नहीं हो रही है। सुनिए सुनिए सर, शांति से, शांति से सुनिए सर। आप शांति से सुन नहीं रहे सर, आपके साथ समस्या क्या, शांति से सुनिए। तो मैं इस चीज को कई बार किसी टेलीविजन पे नहीं, हर एक टेलीविजन पे कर चुका हूं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग इस मुद्दे को जानबूझ करके करेंगे, तो कहा जाता है नहीं नहीं भारतीय जनता पार्टी का कोई लेना देना नहीं।
चलो फिर भारतीय जनता पार्टी
आज करने
कहां घुमा रहे हैं?
फिर बात करियर की हो गई।
लगे ना मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, yogi adityanath बोलने लगे, उससे पहले केशव प्रसाद मौर्य थे।
मैं प्रश्न सीधा आपकी आस्था से जुड़ा हुआ कह रहा था, मैं प्रश्न सीधा आपकी आस्था से जुड़ा हुआ पूछ रहा हूं, आप कहां पे कहां इसको घुमा रहे हैं सैयद जावेद?
हाँ,
मैंने आपसे सीधा प्रश्न यही पूछा।
मैं संविधान की बात कर रहा हूं, आप आस्था की बात कर रहे हो।
तो संविधान के
देश संविधान से चलेगा, आस्था से नहीं चलेगा।
तौर पर संवैधानिक बेंच ने राम जन्मभूमि में जो कोट किया है वही प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं और आपकी आस्था से जुड़ा, क्योंकि यह लोकतंत्र है। तो अगर आपकी आस्था की मान्यता होनी चाहिए तो क्या हिंदुओं की आस्था की मान्यता नहीं होनी चाहिए?
हाँ।
तो आपकी आस्था की मान्यता के बतौर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो जगह जिसका टाइटल क्लीन नहीं है, जिसका अधिकृत जिस जमीन को साफ तरीके से पाक तरीके